नमस्कार, आप Live Bihar देख रहे हैं, मैं हूं करिश्मा। तेजस्वी यादव और लालू प्रसाद यादव की जो पार्टी है RJD, राष्ट्रीय जनता दल, इसमें प्रदेश अध्यक्ष की तलाश चल रही है। इसके साथ ही साथ राष्ट्रीय अध्यक्ष की भी तलाश की जा रही है। ऐसा कहा जा रहा है कि अब लालू प्रसाद यादव जो राष्ट्रीय अध्यक्ष का पद है उसे छोड़ने वाले हैं, लेकिन राष्ट्रीय अध्यक्ष का पद किसे मिलेगा अभी यह फाइनल नहीं हुआ है। अक्टूबर माह में प्रदेश अध्यक्ष का चुनाव होने वाला है। अभी फिलहाल राजद का प्रदेश अध्यक्ष जगदानंद सिंह है, वो अब पद छोड़ने वाले हैं क्योंकि उनकी उम्र 80 साल से ज़्यादा हो चुकी है। फिलहाल वो पद संभालने लायक नहीं रह गए हैं। आपको बता दें कि लगातार जो जगदानंद सिंह है उन पर तेज प्रताप अपनी भड़ास निकालते हुए दिखाई देते हैं। लगातार कई बार पार्टी से जगदानंद सिंह खफा भी हुए हैं, लेकिन ये वजह नहीं है। अब जगदानंद सिंह पद मुक्त होना चाहते हैं, उन्होंने इस्तीफे की पेशकश कर दी है। तब से प्रदेश अध्यक्ष के लिए जो चयन है वो लगातार जारी है। तेजस्वी यादव चाहते हैं कि कोई युवा चेहरा आए, लेकिन अभी जो नाम चर्चे में है वो दो तीन नाम है, वो हम आपको इस वीडियो में आगे बताएंगे। इसके साथ ही साथ राष्ट्रीय अध्यक्ष का भी चुनाव होगा। लालू प्रसाद यादव जो कि बीमार है, दिल्ली के एम्स अस्पताल में भर्ती है, वो राष्ट्रीय अध्यक्ष RJD के हैं, लेकिन वो अब राष्ट्रीय अध्यक्ष का पद छोड़ना चाहते हैं। क्या तेजस्वी यादव RJD के राष्ट्रीय अध्यक्ष बनेंगे या फिर कोई और? जैसे जीतन राम मांझी ने अपने बेटे को हम का राष्ट्रीय अध्यक्ष बनाया, वैसे ही तेजस्वी यादव को लालू प्रसाद यादव राष्ट्रीय अध्यक्ष बना सकते हैं, लेकिन अभी यह फाइनल नहीं हुआ है। जगदानंद सिंह अब प्रदेश अध्यक्ष के पद से मुक्त होना चाहते हैं। लालू चाहते हैं कि जगदानंद सिंह पार्टी में अनुशासन लाए, वो काम जगदानंद सिंह ने किया, लेकिन अब नए अध्यक्ष के रूप में जगदानंद सिंह आना चाहेंगे कि नहीं, इसमें बहुत संशय है। राजद का नया अध्यक्ष कौन होगा, इसके लेकर पार्टी के बाहर खूब चर्चा हो रही है। राजद राज्य में सबसे बड़ी राजनीतिक पार्टी है, इसलिए भी बाकी पार्टियों की भी नजर इस पर है। आपको बता दें कि 31 मई को राजद विधानमंडल दल की बैठक में राबड़ी देवी के पटना आवास में हुई थी। इस बैठक में तय किया गया था कि नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव को राजद के अंदर नीति निर्धारण का अधिकार दे दिया गया है। बैठक के बाद राजद के वरिष्ठ नेता उदय नारायण चौधरी ने ये जानकारी दी थी। उधर लालू प्रसाद यादव की सेहत में उतार चढ़ाव देखा जा रहा है। पटना एम्स में उनकी सेहत में अब सुधार है। पार्टी में तेजस्वी यादव की ताकत भी बढ़ी है। तेजस्वी को राष्ट्रीय अध्यक्ष की बागडोर मिलेगी तो उनकी ताकत और बढ़ेगी। यह लालू प्रसाद यादव पर है कि वो कैसे तेजस्वी को राजद के राष्ट्रीय अध्यक्ष की बागडोर सौंपते हैं। पार्टी में इस पद के लिए कोई दूसरा दावेदार भी नहीं है। बात प्रदेश अध्यक्ष की करें तो इसके लिए आलोक मेहता का नाम चर्चे में आया है। वे पार्टी के महासचिव हैं, लोकसभा सदस्य रह चुके हैं और सभी और अभी मोहद्दीनगर से विधायक भी है। हालांकि आलोक मेहता जगदानंद सिंह के तरफ कड़क स्वभाव के नहीं है और फिर भी काफ़ी व्यवहारिक और पार्टी के विश्वस्त है। प्रदेश अध्यक्ष के लिए और भी नाम चर्चा में है। आपको बता दें कि पूर्व विधानसभा अध्यक्ष उदय नारायण चौधरी और पूर्व मंत्री श्याम रजक और पूर्व मंत्री शिवचंद्र नाम का भी नाम काफ़ी चर्चे में है। तो राजद में दो पद को लेकर अभी तलाश जारी है, प्रदेश अध्यक्ष और राष्ट्रीय अध्यक्ष। हालांकि राष्ट्रीय अध्यक्ष के लिए कोई नाम अभी चर्चे में नहीं आया है, लेकिन जो प्रदेश अध्यक्ष है उसके लिए कई नाम चर्चा में चल रहा है। अब देखना होगा कि राजद का नया प्रदेश अध्यक्ष कौन बनता है। बिहार से जुड़ी हुई तमाम अपडेट के लिए आप बने रहें Live Bihar के साथ। धन्यवाद। अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो जल्दी सब्सक्राइब कर ले और Facebook पर लाइक करना ना भूलें।
Live Bihar YouTube पर सब्सक्राइब और Facebook पर लाइक ज़रूर करें।